नमस्कार मैं हूँ अंकुर और आप देख रहे हैं सत्यहिंदी.com एक नसर डालते हैं अब तक की सुरुख्यों पर बीते 24 घंटे में देश में करोना संक्रमण के 1000 मामले पाए गए हैं इसके साथ ही भारत में करोना संक्रमण से प्रभावित होने वालों की संख्या बढ़कर 13387 हो गई है इस रोग से अब तक 437 लोगों की मौत हो चुकी है सरकार ने अनुमाल लगाया है कि देश में करोना संक्रमण माई के पहले हफ्ते में अपने सर्वो चुविंदू पर होगा यानी सर्वादिक होगा उसके बाद इसमें धीरे धीरे कमी आती जाईजी करनाटक के कलबूर्गी में गुरुबार को सिंद लंगेश्वर मेले में भाग लेने के लिए हजारों की संख्या में लोग इगट्टे हो गए इस घटना का जो वीडियो सामने आया है उसमें हजारों लोग एक रत्खो खीच रहे हैं वीडियो में लोगों को कंधे से कंधा मिला कर रत्खो खीचते हुए देखा जा सकता है इस दोरान ना तो लोग डाउन की कोई फिक्र की गई और ना ही सोशल डिस्टेंसिंग का धियान लखा गया कलबुर्गी पुलिस ने इसकी पुष्टी करते हुए टूइट कर कहा है कि रवूर गाउं के लोगों ने लोगडाउन का उलंगन किया है इसके साथ पुलिस ने केस भी रजिस्टर कर लिया है दिल्ली इस्तित एक निजी अस्पताल के 18 डॉक्टर, नर्स और स्वास्तेक और्मियों से कहा गया है कि वे अपने अपने घरों में ही खुद को कॉरिंटिन टर लें इस अस्पताल में एक गर्वती महला की मिरत्यू के बाद ये फैसला लिया गया है ये संदे है कि उस महला को करोना संक्रमण था सरकार ने को शेत्रों को आवस्चक सेवा करार देते हुए लोकडाउन से छूट देती है इसमें गैरवित्य संस्ताओं और माइक्रो फैनेंस की कमपनियों को भी शामिल किया गया है इसके लावा नारियल कोको प्लान्टेशन को भी लोकडाउन से छूट दी कही है अमेरिका में करोना संक्रमण की भयाबहता का अनुवान इससे लगा जा सकता है कि बीते 24 घंटे में वहाँ 4,491 लोगों की मौत हो चुकी है जौन हॉप्किन्स उनिवसिटी ने इसकी पुष्टी करते हुए कहा है कि अमेरिका में अब तक 32,970 लोगों की मौत हो चुकी है राश्पति ट्रंप ने गुरुवार को संकेत दिया कि अमेरिकी अर्थववस्ता को जल्द ही खोल दिया जाएगा उन्होंने कहा कि वे हर राजी के गवर्नर को इसकी छूट दे देंगे कि वे अपने हिसाब से अर्थववस्ता खोले इतली में करुणा संक्रमट से मरने वालों की तादाद बढ़कर 22,170 हो गई है अमेरिका के बाद सबसे अधिक लोग इतली में ही मरे हैं इसके बाद इस पेन में मरने वालों की संख्या 19,130 है इसी तरह फ्रांस में करुणा से अब तक 17,920 लोगों की मौत हो चुकी है अब तक के खबरों में इतना ही बागे खबरों के लिए बने रहे है सत्थिंदे.com के साथ